दोस्तों नमस्कार। रेस्टोरेंट ऑनर ने जोमैटो के खिलाफ फूड डिलीवरी की जो ये App Based कंपनी है जोमैटो, इसके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। App Based कंपनी यानी कि एग्रीगेटर जिन्हें नाम दिया गया है, माल किसी का लेकिन बेचेंगे ये अपने मनमानी से, जितना मर्जी डिस्काउंट दे दे। लेकिन इसी बीच रेस्टोरेंट ऑनर ने जोमैटो और भी फूड डिलीवरी के जो apps हैं इनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया कि ये मनमानी तरीके से डिस्काउंट देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें बिजनेस में बहुत घाटा हो रहा है। दोस्तों तकरीबन 1000 रेस्टोरेंट ने जोमैटो, EazyDiner और इन जैसे जितने भी food delivery app based company वाले हैं इनके ऐप से लॉग आउट करना शुरू कर दिया है। इनके प्लेटफॉर्म से वो लॉग आउट हो चुके हैं। वही गुड़गांव के अंदर ही खबर के मुताबिक तकरीबन 300 रेस्टोरेंट ने इनके प्लेटफॉर्म से लॉग आउट कर लिया है। वहीं पे जोमैटो की तरफ से बयान आया है कि हम इनसे बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने ये गुजारिश करी है कि कृपया लॉग आउट ना करें और हमारे साथ व्यापार करें। लेकिन इन सब के बीच जो एग्रीगेटर का बिजनेस मॉडल है, जिसके ऊपर कोई अभी पुख्ता कानून नहीं है, अपने मर्जी से एग्रीगेटर जो नाम दिया गया पहले उसकी बात करें तो इनके पास अपना कुछ नहीं है, सिर्फ एक ऐप के जरिए ये कहते हैं हम कस्टमर और जो सर्विस प्रोवाइडर है दोनों को मिलवाते हैं और ये बीच में इंटरमीडिएटरी एक कंपनी के तौर पे काम करती है कि हम बीच में एक ब्रोकर है बस। लेकिन इन सब के बीच जिस तरह से इन App Based कंपनियों का बाजार पे कब्जा हो चुका है और अब ये पूरे तौर से मनमानी कर रही है, चाहे वो रेस्टोरेंट की बिजनेस हो, चाहे वो होटल बिजनेस हो, चाहे वो टैक्सी मार्केट हो, चाहे वो रिटेल मार्केट हो, हर क्षेत्र में जो ऐप आया है, ऐप आना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बिना किसी कानून और रेगुलेशन के अंदर में आए और जिस तरह से ये अपनी मनमर्जी चला रहे हैं। लेकिन इस बीच जिनका बिजनेस है, जिनकी लागत है, जिनकी प्रॉपर्टी है, उनको कितना घाटा हो रहा है और जिस तरह से मनमर्जी की ये डिस्काउंट दे रहे हैं, जिसकी वजह से उनके व्यापार में लगातार घाटा हो रहा है। वहीं पे रेस्टोरेंट ऑनर्स का कहना है कि उनसे कोई भी संपर्क नहीं किया जाता, जब कितना डिस्काउंट देना है कुछ देना है, ये मनमर्जी से करते हैं। अभी आपको पीछे याद होगा कि होटल वालों ने भी इनके खिलाफ एक मोर्चा खोला था। उन्होंने ये भी कहा था कि इनकी जो डिस्काउंट का स्ट्रक्चर है ये अपने मनमर्जी से कुछ भी डिस्काउंट दे देते हैं। उन्होंने भी इनका विरोध करना शुरू किया था। वहीं टैक्सी मार्केट की बात करें, जहां पर करोड़ों ड्राइवर्स पूरे भारतवर्ष में इनके शोषण का शिकार हो रहे हैं App Based कंपनियों का, उनका भी वही हाल है। ये इलेक्ट्रॉनिकली चीजों को साइन कराते हैं, इनके सॉफ्टवेयर में इनके पास ही सारा उनका कमांड होता है। अगर हम बात करें कि उन्होंने, मैं अगर टैक्सी मार्केट की बात करूं जहां पे करोड़ों एक बहुत बड़ा मार्केट था जो स्वरोजगार की मार्केट थी, जिसको एक तरह से हाईजैक कर लिया गया है इन App Based कंपनियों के द्वारा। अगर उस मार्केट की भी बात करें तो 99% ड्राइवर्स को पता ही नहीं है कि उनके एग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है, उनके पास ना एग्रीमेंट की कॉपी है। ये मनमर्जी तरीके से अपने रेट, अपने एल्गोरिदम से पूरे मार्केट को ऑपरेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से कई कई ड्राइवर्स ने आत्महत्या करी है, कई ड्राइवर्स के परिवार आज उस कगार पे पहुंच चुका है, कितने की गाड़ियां बिक चुकी है, इवन बैंक ने लोन देना बंद कर दिया है टैक्सी वालों को क्योंकि वो EMI भी नहीं दे पा रहे हैं। लेकिन वही 6-7 रुपए में जो ये गाड़ी चलवा रहे हैं इनकी मर्जी है। खैर इसी तरह से लेकिन रेस्टोरेंट ऑनर ने एक नया कदम उठाया, पुख्ता कदम उठाया कि हम इनके प्लेटफॉर्म पर काम ही नहीं करेंगे, और जिसका खामियाजा जोमैटो को भुगतना पड़ रहा है और जोमैटो जैसे अन्य जो फूड डिलीवरी apps हैं उनको भी भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि इनकी मनमर्जी तो चलती है, जब मर्जी है कुछ भी अपना चेंज कर लेते हैं बिजनेस पॉलिसी में, जो इनके न रेस्टोरेंट वालों को पता होता है, ना टैक्सी की बात करें तो ना ड्राइवर्स को पता होता है। दूसरी बात कि जो सरकार ने गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन के ऊपर में अपने ये नए चार्ज बढ़ा के बताए थे, उस चार्ज को, रजिस्ट्रेशन चार्ज को सरकार अभी लागू करने के हाल में शायद ना हो, थोड़े दिन उसको डिले करे, क्योंकि ऑटोमोबाइल मार्केट का जो हाल है और जिस तरह से ऑटोमोबाइल मार्केट बिल्कुल ही स्लो डाउन की दिशा में जा रहा है, उसके बावजूद भी गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन को बढ़ाना ये किस पॉलिसी के तहत था ये तो सरकार ही जाने। और जिस जोर शोर से इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जिस तरह से ऑटो मार्केट बिल्कुल औंधे मुंह गिरी पड़ी है और यहाँ पे जहाँ पे लोग 5 लाख की गाड़ी अफोर्ड करने के हालात में नहीं है, लेने के हालात में नहीं है, वहीं 10-10 12-12 लाख की इलेक्ट्रिक व्हीकल लोग कहाँ से लेंगे और कौन EMI उसका देगा। लेकिन सरकार ने अभी एक खबर आ रही है जिसके मुताबिक जो बढ़े हुए रजिस्ट्रेशन फी है उसको शायद लागू करने में थोड़ी सी देर करे। अगर वो बढ़ी हुई रजिस्ट्रेशन फी आप देखेंगे तो कितने गुना में वो बढ़ गया, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। टू व्हीलर की जो पहले 50 रुपए रजिस्ट्रेशन फी थी उसको 2000 रुपए कर दिया गया है। थ्री व्हीलर की जो 300 रुपए थी उसकी रजिस्ट्रेशन फी 5000 रुपए कर दिए गए हैं। LMV यानी कि कार जीप पर्सनल जो है उसकी 600 रुपए की थी जिसको 5000 रुपए कर दिया गया है। LMV जिसकी 1000 रुपए की रजिस्ट्रेशन थी पहले उसको 10,000 रुपए कर दिया गया है। Medium and heavy goods passenger vehicle 1500 रुपए की थी जिसे 20,000 रुपए कर दिए गए हैं। वहीं अगर रिन्यूअल की बात करें तो टू व्हीलर की रिन्यूअल की फीस जो 50 रुपए की थी उसे 2000 रुपए कर दिए गए हैं। थ्री व्हीलर की 300 रुपए की थी उसे 10,000 रुपए कर दिए गए हैं। पर्सनल कार जीप जो 600 रुपए की थी उसे 15,000 रुपए कर दिए गए हैं। LMV का जो 10,000 रुपए था LMV commercial का उसे 20,000 रुपए कर दिया गया है। और medium and heavy goods passenger vehicle का जिसका 1500 रुपए था उसका 40,000 रुपए कर दिया गया। आज की दौर में जहां ऑटो मार्केट एकदम से गर्त में जा चुकी है, वहां पे किस पॉलिसी के तहत और ये रजिस्ट्रेशन फी बढ़ाया गया ये तो सरकार ही जाने। लेकिन ना रोजगार है ना कोई खरीदने के कुछ हाल में है, बाजार में बाइंग कैपेसिटी लोगों की है ही नहीं। रोजगार टेक्सटाइल इंडस्ट्री में लाखों लोगों के रोजगार जा रहे हैं, ऑटोमोबाइल में लाखों लोगों के रोजगार जा रहे हैं, FMCG company का क्या हाल है, बड़े बड़े शोरूम्स बंद हो गए। उस दौर में जब तक आदमी की इनकम नहीं बढ़ेगी, जब तक आदमी की बाइंग कैपेसिटी नहीं बढ़ेगी, जब तक उसकी खरीदारी की पावर नहीं आएगी, तब तक कोई भी सामान क्या बिकेगा। 5 लाख की EMI तो आप दे नहीं पाएंगे, 15 लाख की इलेक्ट्रिक व्हीकल का EMI कौन देगा। और बढ़ते हुए ईंधन की कीमत जो आपके सामने है और जो डीजल और पेट्रोल के भाव जो आसमान छू रहे हैं, उसकी वजह से महंगाई कितनी बढ़ी है। चाहे आप हाउस होल्ड आइटम की भी बात करें तो ये सब आपके सामने है। शुक्रिया दोस्तों, मिलता हूं नए वीडियो में कुछ नए मुद्दे के साथ।